मेरे प्यारे विद्यार्थी साथियों, नमस्कार। मुझे पता है कि जिस तरह से मई के महीने में टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक इसी प्रकार से CUET जैसी बड़ी परीक्षा आने के कारण आपकी बेचैनी भी बढ़ रही है। और मैं तो भली भांति विद्यार्थियों की पीड़ा को समझता हूँ। आप सभी कुछ लोग शरारती भी होते हैं, कितने भी करीब परीक्षा आ जाए कहते हैं जी रील्स देखे बिना चैन ही नहीं आता। तो कुछ छात्रों की मजबूरियाँ भी होती हैं, लेकिन एक और जो सबसे बड़ी चिंता होती है वो है एनटीए, नाकामयाब टेस्टिंग एजेंसी। और ये चिंता का कारण भी स्वाभाविक है। कई बार परीक्षाओं का टाला जाना, अब छात्र समझ रहे हैं भाई 20 तारीख को है, 21 तारीख को है। अब वो जैसे ही इक्कीस के लिए तैयार हुए तब से पता चला कि अरे अगले महीने के 10 तारीख को है जी। एक तो ये चिंता हो गई। अब उसी में छात्र भी सोचता कि चलो अभी तो 20 दिन है, थोड़ा लापरवाही भी हो जाए तो <laughs> क्या बात होगी। लेकिन चुनौती यहीं खत्म नहीं होती। आप लोग अब एडमिट कार्ड का भी समय आता है तो पता चला कि घर हमारा काशी में है, सेंटर चला गया है जालंधर। अब काशी से जालंधर जाने में और फिर एक आध एग्जाम लगातार है तो परीक्षा छूटने की भी संभावना होती है। और इसके साथ ही अगर जैसे तैसे परीक्षा हो भी जाए तो उससे बड़ी चुनौती हो जाती है आंसर की। आंसर की आ रही है, पता चला कि आंसर की आपकी इस तारीख को रिलीज होगी। अब विद्यार्थी पढ़ा हुआ है, वो बेताब हैं, इतने सारे क्वेश्चन लगाए गए हैं भाई, मेहनत हुई है, पता चला उस दिन कोई आंसर की ही नहीं आई।
फिर दो दिन का वेट करिए, आ भी गई तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग होता है। अब ये भी पता करना कि कितने सही आंसर है, गलत आंसर की बात छोड़िए, सही आंसर की भी उसके बाद आती है। फिर रिजल्ट है, काउंसलिंग है, और नंबर पता चल जाएगा कि आप यहाँ पे संपर्क करिए, वहाँ बात होगी तो पता चलेगा कॉलेज में संपर्क करिए। तो छात्र फुटबॉल की एक गेंद के गेंद की भांति हो जाता है, इधर जा रहा है, उधर जा रहा है, कब वो गोल में बदलेगा पता ही नहीं है। गोल का मतलब गोल का अचीवमेंट करना है। और इसलिए ऐसा नहीं है कि केवल छात्रों के साथ ही समस्या है, ये इसलिए भी होता है क्योंकि सचमुच में एनटीए के ऊपर भी काफी बोझ है। ये इसी प्रकार से है, आप समझे तो कि कोई four seater four seater car हो और उसमें कह दिया जाए कि भाई नौ लोगों को लेकर के जाना है, कोई किस प्रकार से लेकर के जाएगा। तो एक टेस्टिंग एजेंसी, अनेक परीक्षाएं और तमाम परीक्षार्थियों का दबाव, इसमें ये जो एनटीए है कभी-कभी इतना भारी बोझ उठा नहीं पाता है। बहरहाल हम उम्मीद करेंगे कि एनटीए के सपोर्टिंग और भी एजेंसी डेवलप हों और धीरे-धीरे एनटीए में भी आमूल चूल सुधार होंगे, अच्छा काम होगा। लेकिन आपसे भी आग्रह है कि तब तक आप लगातार बिना अपना फोकस हटाए, जैसे कोई टेस्ट मैच का बैट्समैन निरंतर बैटिंग करके दोहरा ट्रिपल सेंचुरी मारता है, आपको भी CUET की परीक्षा टॉप करना है, उत्तीर्ण करना है। और कोई चुनौती आती है तो Malviya Academy जैसी संस्थान है ही है, संपर्क करिए भाई। <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद।